नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के खिलाफ छात्र संगठनों का Jharkhand बंद का नहीं दिखा असर। Jharkhand बंद का असर सोमवार को Ranchi में नहीं दिखा। पुलिस ने बंद समर्थकों से निपटने की पुख्ता तैयारी की थी। शहर के प्रमुख चौक चौराहों पर पुलिस बलों की तैनाती की गई थी। बता दें, साठ चालीस नियोजन नीति के खिलाफ सोमवार को बुलाए गए Jharkhand बंद का असर Ranchi में नहीं देखा गया। रोज की तरह शहर की सड़कों पर लोगों की आवाजाही देखी गई और बाजार गुलजार दिखे। हालांकि बंद समर्थकों से निपटने के लिए जगह जगह पर प्रशासन की ओर से पुलिस बलों की तैनाती की गई थी। राजधानी Ranchi में कहीं भी किसी को एक जगह जाम नहीं देखने को रहा। बता दें, विभिन्न चौक चौराहों पर पुलिस की पैनी नजर थी। वहीं पुलिस और विशेष शाखा के लोग सादे लिबाज में जगह जगह तैनात किए गए थे। वहीं Ranchi के अल्बर्ट एका चौक, रातू रोड चौक, कांटाटोली चौक, बिरसा चौक, बुट्टी मोड़ आदि प्रमुख चौक चौराहों पर आम दिनों की तरह लोगों की आवाजाही देखने को मिली। शहर में ऑटो और बसों का भी परिचालन हुआ। जमशेदपुर हिंसा में गिरफ्तार भाजपा नेता के समर्थन में बीजेपी समर्थकों ने बिष्टुपुर थाना में किया प्रदर्शन। भाजपा नेता अभय सिंह रामनवमी विसर्जन जुलूस मामले को लेकर पुलिस प्रशासन के निशाने पर थे। कदमा में उपद्रव होने के बाद सोमवार सुबह करीब साढ़े पाँच बजे अभय सिंह को पुलिस ने काशीडीह घर की घेराबंदी कर गिरफ्तार कर लिया। जैसे ही पार्टी के कार्यकर्ताओं और लोगों को खबर मिली कि अभय सिंह को बिष्टुपुर थाना में रखा गया, वहां लोग पहुंचने लगे। लोग छह से दोपहर दो बजे तक भाजपाइयों और समर्थकों की भीड़ थाने में लगी रही। गिरफ्तारी को लेकर थाने में धरना प्रदर्शन और नारेबाजी शुरू कर दी गई। Jharkhand में बड़े पैमाने पर नियुक्ति शुरू, cm Hemant. Jharkhand के अंतिम व्यक्ति तक पदाधिकारी पहुंच रहे हैं, सरकार भी जा रही है और योजनाओं भी हकीकत में धरातल पर उतर रही है। हमारी स्पष्ट सोच है कि राज्य के सुदूरवर्ती व दुरुस्त गांवों में भी विकास रफ्तार पकड़े। ये बातें मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को सुंदर पहाड़ी प्रखंड के तसरिया के एकलव्य मैदान में आयोजित विकास मेला सह जनता दरबार को संबोधित करते हुए कही। मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में कहा है कि जो पढ़े लिखे हैं और नौकरी करना चाहते हैं उनके लिए सरकारी विभागों में खाली पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। निजी क्षेत्र के संस्थाओं और कंपनियों में भी स्थानीय युवाओं के लिए पचहत्तर प्रतिशत नौकरी सुरक्षित करने का कानून बना दिया गया है। जो कम पढ़े लिखे हैं और स्वरोजगार करना चाहते हैं उनके लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना समेत कई योजनाओं को सरकार ने शुरू किया है। cm Hemant ने कहा है कि राज्य की सरकार गांव के विकास व ग्रामीण अर्थव्यवस्था सुदृढ़ को केंद्र बिंदु मानकर काम कर रही है। अब सरकार गांव-गांव जा रही है, ऐसे में पदाधिकारी को भी गांव-गांव हर हाल में पहुंचना होगा। सरकार की स्पष्ट सोच है कि जब तक गांव-गांव सरकार नहीं जाएगी तब तक गांव का विकास नहीं हो पाएगा। सुंदर डैम को पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित किया जाएगा।
Jharkhand में इक्कीस हजार छः सौ अस्सी कोरोना बेड तैयार, मंत्री बन्ना ने कहा लोग डरे नहीं। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर सोमवार को सदर अस्पताल में मॉक ड्रिल किया गया। इस दौरान संदिग्ध कोरोना मरीज को एम्बुलेंस में उतारने के साथ ही उसकी जांच की गई, ऑक्सीजन लेवल देखा गया, जिसके बाद उसे फिर इमरजेंसी ले जाया गया, जहां पर डॉक्टरों की टीम ने उसे भर्ती कर हाई फ्लो ऑक्सीजन और वेंटिलेटर की सुविधा उपलब्ध कराई। इस मौके पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया है कि लोगों को अभी डरने की कोई जरूरत नहीं है, सारे लोग सुरक्षित हैं। उन्होंने कहा है कि पिछली बार कोरोना के आतंक को हम सभी ने देखा है, जिसे देखते हुए हम इस बार पूरी तरह से तैयार हैं। राज्य में इक्कीस हज़ार छः सौ अस्सी कोरोना मरीजों के लिए बेड उपलब्ध है, चौदह सौ सैंतालीस आईसीयू बेड है, चौदह सौ छप्पन वेंटिलेटर बेड हैं, वहीं ग्यारह हज़ार तीन सौ सैंतीस ऑक्सीजन बेड और एक सौ बाईस पीएसए ऑक्सीजन प्लांट तैयार है। उन्होंने बताया इसके अलावा जांच की भी पूरी व्यवस्था है। इसमें कोरोना जांच के लिए कोबास अड़सठ जीरो दो की दो मशीनें राज्य में लगी हुई है। Jharkhand में महिला मंडल चलाएगी पीडीएस दुकान। दो दिवसीय संताल परगना के दौरे पर गए cm Hemant सोरेन ने पहले दिन गोड्डा के सुंदर पहाड़ी स्थित तसरिया में आयोजित विकास मेला सह जनता दरबार में शामिल हुए। इस दौरान मुख्यमंत्री ने नवासी योजनाओं की सौगात दी है। इसमें अठारह हज़ार छः सौ सैंतीस पॉइंट आठ एक लाख रुपए की इकतीस योजनाओं का उद्घाटन और पैंतीस हज़ार पैंसठ पॉइंट छः चार लाख रुपए की अंठावन योजनाओं का शिलान्यास शामिल है। मौके पर उन्होंने कहा है कि राज्य के अंतिम व्यक्ति तक पदाधिकारी भी पहुंच रहे हैं, सरकार भी जा रही है और योजनाओं भी हकीकत में उतर रही है। हमारी स्पष्ट सोच है कि राज्य के सुदूरवर्ती और दुरुस्त गांवों में भी विकास रफ्तार पकड़े। उन्होंने कहा है कि आप भी सरकार की योजनाओं को जानने समझने का प्रयास करें और उसका लाभ लें। मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमारी सरकार में अधिकारियों की सोच और कार्यशैली बदल चुकी है। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के मार्फत गांव पंचायत में शिविर के जरिए लाखों लोगों की समस्याओं का समाधान हुआ। उच्च अधिकारी सरकार की योजनाओं को लेकर आपके दरबार पर पहुंच रहे हैं। आगे भी इसी तरह से शिविर आयोजित होते रहेंगे। Jharkhand में लगातार बढ़ रहा तापमान। राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में तापमान लगातार बढ़ रहा है। तपती धूप की वजह से गर्मी से लोगों को राहत नहीं मिल रही है। दिन भर तेज धूप के कारण हीट वेव जैसी स्थिति बनती जा रही है। अप्रैल महीने के शुरू से ही गर्मी की ऐसी स्थिति Ranchi के लिए किसी त्रासदी से कम नहीं है। लगातार सिस्टम रही हरियाली और कंक्रीट के जंगल ने Ranchi शहर को आग के गोले में तब्दील हो रहा है। बता दें, शहर के बड़े बुजुर्गों की माने तो कुछ साल पहले तक यदि तपती गर्मी पड़ती थी तो शाम होते ही Ranchi और आसपास के क्षेत्रों में बारिश हो जाती थी, जिस वजह से यहाँ का तापमान सामान्य बना रहता था। लेकिन इस साल के आंकड़े बता रहे हैं कि गर्मी का रिकॉर्ड टूटेगा, क्योंकि मध्य अप्रैल में ही Ranchi का तापमान 35 के पार पहुंच चुका है।
सचिवालय के सामने आज प्रदर्शन करेगी बीजेपी। भाजपा Hemant सरकार की नीतियों के खिलाफ मंगलवार को सचिवालय के समक्ष प्रदर्शन करेगी। पार्टी का आरोप है कि कार्यकर्ताओं को धमकाया जा रहा है। सोमवार को प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि आंदोलन से Hemant सरकार घबराई हुई है। उन्होंने आरोप लगाया है कि धनबाद, खूंटी समेत कई जिलों में भाजपा के कार्यकर्ताओं और बस मालिकों को लोकल थाना प्रभारी और अन्य पदाधिकारी धमका रहे हैं। भाजपा के लोग डरने वाले नहीं हैं। अहिंसक आंदोलन में सभी हजारों लोग शामिल होने के लिए आने वाले हैं। बता दें, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि हर साल पाँच लाख नौकरी, बेरोजगारी भत्ता या नौकरी नहीं तो राजनीति से संन्यास की घोषणा करने वाले मुख्यमंत्री ने अब तक मात्र पाँच सौ सैंतीस नौकरी दी है। नौकरी मांगने पर युवाओं को लाठी से पीटा जा रहा है। बीजेपी के सचिवालय घेराव को विफल करने की तैयारी में जेएमएम। राजधानी में भाजपा के सचिवालय प्रदर्शन कार्यक्रम को झटका देने की सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पूरी तैयारी की है। भाजपा नेता हेमलाल मुर्मू मंगलवार को साहेबगंज में झामुमो में शामिल होंगे। हेमलाल मुर्मू मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की उपस्थिति में झामुमो का दामन थामेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भाजपा के दावे की खिल्ली उड़ाते हुए कहा है कि सरकार को अस्थिर करने का सपना देखने वाले भाजपा नेताओं को जनता ने नकार दिया है। झामुमो को जनता का जनादेश है। भाजपा के लोग पिछले दरवाजे से सत्ता पर काबिज होना चाहते हैं। बता दें, झामुमो प्रवक्ता विनोद पांडे ने कहा है कि भाजपा और आजसू के कई नेताओं ने झामुमो में शामिल होने के लिए अर्जी दे रखी है। हेमलाल मुर्मू के आने से भाजपा में खलबली मची हुई है। भाजपा राजनीति वजूद बचाने के लिए कार्यक्रम कर रही है। एनआईए ने Jharkhand में एक साथ चौदह ठिकानों पर की छापेमारी। सुरक्षा बलों पर हमले की साजिश रचने के मामलों की जांच कर रही एनआईए ने साजन कुमार भूया नामक एक युवक को रिमांड पर लिया है, जिससे पूछताछ अभी जारी है। साजन भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू के पैसे का निवेशक और सहयोगी राजू साव के यहाँ मुंशी है। सूत्रों के मुताबिक साजन को रविंद्र गांझू के वित्तीय लेन देन निवेश की पूरी जानकारी है, जिसके बारे में एनआईए जानकारी जुटा रही है। बता दें, साजन की गिरफ्तारी रविवार को एनआईए के छापे के दौरान हुई थी। तब एनआईए ने लोहरदगा के नौ और लातेहार के पांच ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की थी। इस छापेमारी में तलाशी के दौरान वित्तीय लेन देन और संपत्ति के संबंध में एक देसी पिस्तौल के साथ छह कारतूस, एक मैगजीन, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण व आपत्तिजनक दस्तावेज जब्त किए गए थे। अवैध रूप से बने बिल्डिंग करा ले रेगुलर। राज्य के शहरी क्षेत्र में लंबे समय से बने अनाधिकृत बिल्डिंग को नियमितीकरण करने में सरकार जुट गई है। इसके तहत बनाई गई अनाधिकृत आवासीय निर्माण को नियमितीकरण करने के लिए योजना 2022 को सरकार जल्द लागू करने जा रही है। पूर्व विधायक ममता देवी को मिली जमानत। कांग्रेस की पूर्व विधायक ममता देवी जमानत पर सोमवार को जेपी केंद्रीय कारा हजारीबाग से बाहर आई। शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर कानूनी प्रक्रिया पूरी होने के बाद जेल से बाहर आकर अपने परिजनों से मिली। इसके बाद वहां से पैतृक आवास रामगढ़ के लिए रवाना हो गई। रामगढ़ की पूर्व विधायक ममता देवी को तेरह दिसंबर दो हज़ार बाईस को अदालत ने पाँच साल की सजा सुनाई थी। जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत जमानत मिलने के 117 दिनों बाद वो जेल से बाहर आई है। उनके अधिवक्ता संसार जायसवाल ने रामगढ़ के गोला थाना क्षेत्र में आईपीएल कंपनी की द्वारा दर्ज मामले में मिले बेल प्रक्रिया को पूरा कराया है।
बीजेपी के सचिवालय घेराव को लेकर प्रशासन ने लगाया धारा 144। भारतीय जनता पार्टी के प्रस्तावित 11 अप्रैल को Ranchi के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट भवन घेराव को देखते हुए जिला प्रशासन ने इस क्षेत्रों में धारा 144 लागू किया है। सदर एसडीओ द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि सुबह आठ बजे से रात ग्यारह बजकर तीस मिनट तक निषेधाज्ञा लागू रहेगा। बताया गया कि धुरवा गोलचक्कर से सचिवालय होते हुए चांदनी चौक तक की 200 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा लागू किया गया है। इधर प्रशासन के इस आदेश को बीजेपी ने तुगलकी फरमान बताते हुए लोकतंत्र का गला घोटने की बात कही। बता दें, अनुमंडल कार्यालय Ranchi द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि प्रोजेक्ट भवन के समक्ष बीजेपी का धरना प्रदर्शन और घेराव कार्यक्रम है। Ranchi के नामकुम में 12 अप्रैल का बंद स्थगित। Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित 12 अप्रैल को नामकुम बंदी को स्थगित कर दिया गया है। वहीं 11 अप्रैल की शाम मशाल जुलूस भी नहीं निकालने का फैसला किया। एसएसपी के आश्वासन के बाद मारासिल्ली पहाड़ ट्रस्ट ने यह फैसला लिया है। बता दें, बीते साल अप्रैल की रात उन्नीडी स्थित शिवलोक धाम मारासिल्ला पहाड़ स्थित शिव एवं पंचमुखी हनुमान मंदिर में चोरी एवं तोड़फोड़ कर धार्मिक सौहार्द को बिगाड़ने का प्रयास किया गया था, जिससे लोगों में आक्रोश है। इसके विरोध में मारासिली पहाड़ ट्रस्ट के सदस्यों ने 11 अप्रैल की शाम को मशाल जुलूस और 12 अप्रैल को नामकुम बंद का ऐलान किया था। इसको देखते हुए पुलिस हरकत में आई। सोमवार को एसएसपी मुमल राज पुरोहित के नेतृत्व में थाना प्रभारी इंस्पेक्टर सुनील कुमार तिवारी, खरसीदाग ओपी प्रभारी सुखदेव शाह एवं तकनीकी शाखा की टीम शिवलोकधाम मंदिर पहुंची। बोकारो के अंकित का उच्च शिक्षा का सपना होगा साकार। बोकारो निवासी अंकित कुमार का उच्च शिक्षा प्राप्त करने का सपना साकार होने वाला है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर डीसी ने अंकित का एडमिशन कोचिंग संस्थान में करा दिया है। इस संबंध में सीएम ने अंकित को खूब मन लगाकर पढ़ने और आगे बढ़ने की बात कही है। cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर कहा है, अंकित अब आप खूब मन लगाकर पढ़ो और खूब आगे बढ़ो, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। मैंने पहले भी कहा है, हमारी सरकार में गरीबी को कभी किसी बच्चे की पढ़ाई में रुकावट का कारण बनने नहीं दिया जाएगा। इसलिए आज प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में भी दो से तीन गुना वृद्धि कर Jharkhand के लाखों युवाओं को सहारा मिला है। यही नहीं, अंकित को पाठ्य सामग्री भी उपलब्ध कराई गई। अब उसकी पढ़ाई में कोई रोड़ा नहीं है। दूसरी ओर अंकित की माता बिराजू देवी को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास स्वीकृति कर दिया गया है। प्रखंड कार्यालय द्वारा उन्हें आवास स्वीकृति का पत्र भी उपलब्ध करा दिया गया है। Ranchi के नगड़ी में मिला जंगली हाथी का शव। Ranchi के नगड़ी में मकई के खेत में एक जंगली हाथी का शव मिला है। घटना थाना क्षेत्र के हरही पुलिया इलाके की है। हालांकि हाथी की मौत कैसे हुई इसकी कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई। ग्रामीणों की माने तो कल शाम इस हाथी को झुंड में देखा गया था, जिसके बाद ये अपने ग्रुप से भटक गया। देर रात इस हाथी की मौत हो गई। सुबह में ग्रामीणों ने इस हाथी को एक मकई के खेत में मृत देखा, जिसके बाद लोगों ने इसकी सूचना वन विभाग को दी। हाथी की मौत अब भी रहस्यमय है। वन विभाग से आई टीम ने पोस्टमार्टम के लिए हाथी के शव भेज दिया है।
Jharkhand की धरोहर के रूप में तैयार हो चुका है बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान। 30 एकड़ में फैला बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान व संग्रहालय बिरसा की तमाम निशानियों को समेटे हुए है। इतिहास का जीवन दस्तावेज बनकर यह आज Jharkhand की धरोहर के रूप में तैयार हो चुका है। यहाँ के कण कण में धरती आबा की निशानियाँ मौजूद हैं, जिनकी प्रेरणा और संघर्ष की कहानियाँ आज भी हमें आगे बढ़ने और कर्तव्य पालन का बोध कराती रहती है। Jharkhand सरकार ने इस स्थल के महत्व को समझा और अब जाकर यह जीवंत दस्तावेज और धरोहर के रूप में तैयार होकर सामने आया है। जल्द ही राज्य के लोगों को इस ऐतिहासिक स्थल से रूबरू होने का मौका मिलेगा। देवघर एयरपोर्ट पर रात में कम रोशनी में भी विमानों की होगी लैंडिंग। देवघर एयरपोर्ट पर रात में कम रोशनी व खराब मौसम में भी विमानों को लैंडिंग के लिए अब और अधिक इंतजार नहीं करना होगा। एयरपोर्ट पर इसके तहत इक्विपमेंट लगने के लिए सिविल वर्क का काम प्रारंभ कर दिया गया। एयरपोर्ट प्रबंधन से मिली जानकारी के अनुसार इसे चालू करने में अभी छः महीने का समय लग सकता है। दो महीने तक इसका ट्रायल होगा। ट्रायल पूरा होने के बाद रात में लैंडिंग की अनुमति दी जाएगी। जमशेदपुर में इंटरनेट बंद से 200 करोड़ का कारोबार प्रभावित। जमशेदपुर के शास्त्री नगर में हुए उपद्रव के कारण सोमवार को जिला प्रशासन ने पूरे शहर की इंटरनेट सेवा को सुरक्षा की दृष्टि से बंद करा दिया है। शहर में इंटरनेट सेवा बंद होने से आम जनजीवन पूरी तरह से ठप पड़ गया। इंटरनेट के माध्यम से होने वाले सारे कार्य प्रभावित हो गए। जहां एक ओर आम मेल, मैसेज, व्हाट्सएप का लेन देन नहीं हो सका, वहीं इसका प्रभाव ऑनलाइन पेमेंट पर सबसे अधिक देखने को मिला। विभिन्न स्रोतों से मिली जानकारी और आंकड़ों के अनुसार शहर में करीब 180 से 200 करोड़ रुपए का बाजार प्रभावित हुआ है। छोटे दुकान से लेकर mall, restaurant, hotel, petrol pump, जहां भी मोबाइल फोन से पेमेंट सिस्टम है, वहां का बाजार प्रभावित रहा है। कोरोना से निपटने को लेकर देवघर सदर अस्पताल तैयार। Jharkhand में एक बार फिर कोरोना संक्रमण की रफ्तार बढ़ने लगी है। राज्य स्वास्थ्य विभाग के निर्देश पर सोमवार को सदर अस्पताल, अनुमंडल अस्पताल समेत स्वास्थ्य केंद्रों में कोविड संक्रमण से निपटने को लेकर मॉक ड्रिल किया गया। इसमें देखा गया कि कोविड से निपटने के लिए अस्पताल कितना तैयार है। बता दें, सदर अस्पताल में अस्पताल उपाधीक्षक डॉक्टर प्रभात रंजन व जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर मनीष शेखर की देखरेख में मॉक ड्रिल हुआ। गुमला में नक्सलियों ने वाहनों को जलाया। गुमला के विष्णुपुर प्रखंड में एक वर्ष के बाद फिर से नक्सलियों ने अपनी दस्तक दी है। दरअसल नक्सलियों ने टेमरकरचा गांव में सड़क निर्माण में लगे दो गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया और वहां पर कार्यरत मजदूरों को जमकर पीटा। साथ ही मुंशी को पर्चा सौंपते हुए सड़क का काम बंद रखने की धमकी दी। नक्सलियों की इस धमकी के बाद से जमटी से टेमरकरचा तक करोड़ों रुपए की लागत से बन रही सड़क का काम बंद हो गया है। धन्यवाद।